Nagpur में बिजली काटने आए महावितरण कर्मचारी को हमला कर जख्मी कर दिया गया। यह वारदात रविवार की दोपहर अमर आशा भेंडे लेआउट पे हुई। सोनेगांव पुलिस ने केस दर्ज कर अनिरुद्ध वाट और उसके भाई ईशान वाट को गिरफ्तार किया है।
इंजीनियर से आके बात करेंगे, इंजीनियर से आके बात करेंगे। जा बुला, जा जा, बुला, बुला।
वीर सेवक, वीर सेवक लिखा इंचार्ज है तू? तू क्या बोला? क्या बोला मुझको? इंचार्ज है, वीर सेवक लिखा है उसने।
सेवक लिखा है, जा जा, जा, बुला के।
आईडी कार्ड में क्या लिखा है? आईडी कार्ड में क्या लिखा है तेरे? वीर सेवक। वीर सेवक।
महावितरण ने बकाया वसूली के लिए अभियान चलाया है। इसके तहत बिजली काटी जा रही है। कांग्रेस नगर डिवीजन के कर्मचारी सुखदेव केराम, आशीष अतकरी, विकास राउत तथा अनिल फुलझेले इस मुहिम के तहत दोपहर साढ़े बारह बजे कृष्णा अरुण वाट के घर पहुंचे। वाट पर करीब पाँच हजार रुपये का बकाया है। कार्रवाई के दौरान कृष्णा वाट तथा उनके बेटे अनिरुद्ध और ईशान आ गए। तीनों बिजली काटने का आदेश दिखाने की मांग करते हुए विरोध करने लगे। तभी वाट बंधुओं ने रॉड से हमला कर सुखदेव केराम को लहूलुहान कर दिया। साथियों ने केराम को तत्काल निजी अस्पताल पहुंचाया। वहां उनका उपचार चल रहा है। इस घटना का पता चलते ही महावितरण के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के तथा कार्यकारी हेमराज ढोके पहुंच गए। घटना की शिकायत सोनेगांव थाने में दर्ज कराई गई। वार्ड परिवार के सदस्यों ने भी महावितरण कर्मियों की शिकायत करने का प्रयास किया। महाराष्ट्र इलेक्ट्रिसिटी वर्कर्स फेडरेशन के श्रीरंग मुत्तेपवार, सुजीत पाठक वहीले ने इस घटना के प्रति निषेध दर्ज किया है। उन्होंने कामगारों को सुरक्षा देने की मांग की है। उनका कहना है कि सरकारी की गलत नीति और घोषणा से तिहत्तर हजार करोड़ का बकाया है। इसका परिणाम कामगार भुगत रहे हैं। बीते कुछ दिनों में इस मुहिम के दौरान कई स्थानों पर मारपीट की घटनाएं हुई है। बिजली ग्राहक भी संतप्त है।